हम तर्ण देश वास्यों के ले चतीस गड़ की धर्थी एक ननिहाल जैसा है याद करना माता कौसल्या की जनम भूमी है चतीस गड़ भगवान राम की ननिहाल है और अयुद्या में भगवान का मंदिर बन रहा है जन्वरी में प्रणान मंतिरी जी के करकमलों से सिर्राम मंदिर में भगवान विराजमान होंगे और उत्साव शक्तिस गड़ में होना चाहिए इस दिसे आपका आउमान पत्रुद रहा है अपनी संपता के कारण प्राकृतिक संपता बन का खनीच का पुरवरा भूमी का जन्संसादमों का यह दुनिया के संब्रिदितम छेत्रों में हैं लेकिन संब्रिद भूमी कॉंग्रेस ने तृत्व की पांच साल की सरकार में शत्तिस कड़ को बदहाल कर दिया है वह अवे ना कैसे योजनाओं से पंचित करने का पाप कॉंग्रेस ने तृत्व की सरकार ने किया है यह किसी से चुपावा नहीं है एक तो कॉंग्रेस का जो गोजना पत्र होता है यह जूट का एक पुलिंदा होता है कोई काम वह सच नहीं कर सकती कॉंग्रेस स्वयम देश के रेक समस्या है आतंगाद की समस्या कॉंग्रेस की देन अराजकता कॉंग्रेस की देन प्रसकाज़ार कॉंग्रेस की देन और करीब के मूúcar मिवाला चीनना भी एक कॉंग्रेस की ही देन है कॉंग्रेस लगातर पुरी देश के अंदर और चतीस गड़ के अंदर भी अविवस्ता और अराजकता पैदा करने का कारण बनी है पांच वर्स पहले जिस पिस्वास के साथ चतीस गड़ वासियों ने कॉंग्रेस को सब्ता सौपी थी कॉंग्रेस ने उसको परिवारवाद और प्रस्टा चार का सिकार बना दिया आज उसी का प्रिणाम है कि विकास से कोसो दूर लगातार चतीस गड़ जाता रहा है भायों बेनों आज यहां पर किसान को समय पर बोनस नहीं मिल पाता है यहां पर तेनुख पत्ता के किसानों के ले जो टॉक्टर रमान सिंग्जी के नित्रत्व की वारती जन्ता पार्टी सरकार ने विवस्ताएं की थी सब्सीडी और बोनस दिया था कॉंग्रेस नित्रत्व की सरकार मैं आपको उगत कराने के लिए आया हूं राम राज्य का मत्तब बिना भेत भाव के सासन की योचना का लाव हर गरीब हर गाओं हर फिसान हर मौशवान हर बंचित हर दलित हर आदिवसी समाज के हर तपके को बिना भेत वहाव की उप्लप्त करवा देना और यहीं उप्रत्व कराने के लिए तो मोदी जी ने पिछले साड़े नौ वर्स के इंदर परिश्रम दिया यहीं कर रहे हैं मुझे आज से ने होता है पांच वर्स में हमने उत्तर्वदेश में पच्पन लाग गरीबों को एक एक आवास दे लिया पच्पन लाग गरीब दे लिए वहां कॉंग्रेस ने परत्व की वुपेश बगेर जी की सरकार ने भायो मेनों उस आवास को भी हड़क दिया है नहीं बन ले दिया है मैं पोचना जाता हूँ क्या आपको जो प्रहान मंत्री जी के लाड़ा आवास बेजा गया था आवास मिला क्या आवास मिला नहीं मिला हम आए हैं कहने के लिए 16 नहीं 18 लाग गरीबों को आवास उपलत करवाए दिया है हर घर नल की योजना के लिए पैसा दिया है क्या यहां पर हर घर नल योजना लाबू हो गई गया नहीं करेंगे क्योंकि पैसा तो इन्होंने दूसरी तरफ डाइवर्ट कर दिया है कि गरेब को सुद्व पेजब मिले एक कॉंग्रेस के जेंटे का हिस्सा ही नहीं है और इसी लिए कॉंग्रेस नहीं चाहती है वे केवल वाइदे पे दिस्वास करते हैं वाइदा पर वाइदा जैसे एक खिलम आई थे ना तारीक पे तारीक हम लोगों को कहते थे पहले लोग की भाजपा के लोग कैते तो है कि रामदबा हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे और फिर कहते थे तारीक नहीं बताएंगे लेकिन हमने तो सब्ता में आए गेंद्र में मोधी जी आए अप्तरफुनेश में भाजपा की सरकार आई हम लोगों ने जो कहा सुब करके लिखा दिया मंदर में बना रहे हैं और आप पारीक भी बता रहे हैं कि 22 जनवरी को रामदबा अपने मंदर में कराजमान हो जाएंगे लेकिन एक कॉंग्रेस हैं कि इनकी तारीखी नहीं आती है इनकी तारीखी नहीं आती है और इनके यहां तो हर यहां का गरीब और बंचित कह रहा है जो बेभर है गरीब है वह बेवस है इस बात के लिए कि उसे आवाज की शुक्ता का लाब दिनना चाहिए और लोग यहीं पूछ रहे हैं यहां पर कि हमन लतो नहीं मिलीज आप लोग मिलीज का यहीं तो पूछ रही है ना यहां की जन्ता नहीं मिला करीब को कोई योजना का लाफ नहीं देना जाती हैं की सब्का किसान का बोनसलब जा रही है, किसान का खाद हडब जा रही है, किसान का बीज हडब जा रही है, किसान के स्वास्ते बीमा का कबर हडब जा रही है, हर घर नल्य योजना को हडब जा रही है और योजना वही जो डॉक्टर रमन सिंखी ने चलाई थी, याद करिए, सबसे पहले बेश में एक रुट्या किलो चावल, चत्तिस गड़ की बंधों को प्राफ्ट हुआ था, और मोधी जी तो, करोना काल खट में भी आपके साथ खड़े रहे, याद करिए, जब पुरी दुनिया अस्त भ्यस्त भी, द्रस्त भी, अपनी स्वयं की जान के लाने के लिए तो अप रही थी, तब मोधी जी दुनिया के एक मात्र लेता थे, जो अपने देश को बचाने के लिए, देश की जन्ता जनारदन के सेवा के लिए पुरी ताकत के साथ लगे वे थे, फिरी में टेस्ट, फिरी में उपचार, फिरी में रासन, अभी भी रासन मिला है न, वी दूनिया के इंदर कई नहीं मिल्ला है कि विह भारत में मिलना आए 80 कुरुर्ण गरीबों को राशन और फिरी में वैक्सिन भी वैक्सिन मिला ना वैक्सिन मोधी जी ने एसी फुखता व्यवस्ता कर दी कि वहा हर करीम को बिना बेह्द कर दो दो हमने चाती नहीं देखी, किसी की पाती नहीं देखी, किसी का मत नहीं देखा, किसी का बजब नहीं देखा योजनाओं का लाथ सब को समान रूप से, बेत बाओ किसी के साथ नहीं लेकिन गुंडा गिर्दियर आराजकता भी किसी की प्रदास्त नहीं और यही कारण था 220 क्रोड वैक्सीन की डोज देश के अंतर फिनी में देने वाला भारत दुनिया का एक मात्र देश था करोना भारत के अंतर पुनी तरह समाप करोना समाप तो हो गया ना करोना का वह तो नहीं है ना अगर करोना का वह पायोगेरो हम इतनी बड़ी संख्या में एतनी बड़ी सभाव यह कर देए और रहें कॉण्ग्रेश्प की सरकार आती है मनबढ उच्चत्कों का सोधे किसम के उपद्रवियों का तुस्साहस बढ़ जाता है धर्मांतर बढ़ जाता है कॉंग्रेस तो छटू बेस में उन लोगों को अब बनवासी और आदिवासी के नाम पे ज़नार रणाने को कुछ सिंद प्रियास कर रही है और इसी लिए आपको साउधान करने के लिए यह बढ़ान राम ने बनवास के समय इसी धर्ती पे सवाधिक समय पे पीट किया था और यहीं पर नोंने गोशना की लिए मैं सिचर ही ने करो हुँ महीं वो जो उठाए प्रण की और नोंने कहा था कि जबता कि इस धर्ती से राक्षसों को समाप्त नहीं कर दूंगा मेरा इस संकल्प होगा कि मैं इस धर्ती को छोड़ूंगा नहीं और भाईयो बेनों आज आप सब का संकल्प होना चाहिए जो भुस्ताचारी जो अवाजक का भादी है गरीट क काथ璃 पीवानकरतार दुखिस करता है बेकियों की शुलप्सा में किसेंड कारिक करता है वहाँ किसी राक्षस से कम नहीं है और घुथा स्वक्तार करों करता है एकी संकल्प होना चाहिए और संकल्प होना चाहिए भायों हमारा जो संकल्प आज 36 गड़वासियों का बनता है और संकल्प यहां कि लोगों का एकी संकल्प है और संकल्प है आउन नहीं सहिपो बदलके मेरे साथ फिर से बोलेंगे आउने सही को इसाथ गड़ का संकल्प है और इसलिए मैं आज आप सबसे कहने के लिए आया हूं भायों बेनों हम सब मिलकर के भारती जन्ता पार्टी के कमल को खिलाने की तयारी करें सब सही सह मत आए एक वारती जन्ता पार्टी में अपने प्रत्यांसियों को कि सुरफ में उता रहा है सीब हरत भर्मा को कि एक थोटे से कारेकरता से उबर करके आज प्रधेस में हो भीसी कारेकरताओं का निज़ित्त्व करते हैं पारती जनता पार्टी ने प्रत्यासी बनाया है याद करिए अब बेटी और पहुँं को भी सम्मान भारती जनता पार्टी दे रही है और इसी वे आप से कावान करने के लिए आया हूँ कमल चुनाचिन पर क्या चुनाचिन है कमल और कमल चुनाचिन पर इन दोनों को इंदी विलांसावाद सीटों पर दोनों अगर सीमदी गीता गासी साओं के छेत्र के लोग यहां पर आये हैं उनके नातेदार रिस्तेदार नाओं में हैं तो अपने नातेदार रिस्तेदारों से कह करके जाएंगे देमानी और फ्रस्ताचारी को देश के साथ गदारी करने वालों को देश के साथ देश के विकास में बाद तक तक तो गों स्विकार नहीं करेंगे और इसके रहे रामराज की प्रिकर्पना को साकार करना तो भाजप्पा एक मात्र भी करता है और इसके भारतिये जनता पार्टी को चिताना है कमल विसान लाना है इस संगर्पन के साथ हम कारे करेंगे और डोगर गाओं में जो भी लोग कुछी विदानसावाद छेतर से चुड़े वे लोग हैं उनके नातेतार इस्तेतार होंगे वे सबी वहां जाकर के इस बात को बोलेंगे कि किसी भी स्तिपी में हमें यहां पर बहियो बैनों एक ही बात को कहना है कि हमने बनाया है, हम ही समारेंके याद करना आज 37 गड़ को 98 बहारी बाचा में जी ने बनाया था और इसलिए तैयारी पूरी है, भाजपा जरूरी है तैयारी पूरी है, भाजपा जरूरी है एक बार मेरे साथ आप सब बोलेगे तैयारी पूरी है और भाजपा जरूरी है का मत्तब कमल का फूल साथ नौमबर को कमल चुनाचिन पर भारती जत्ता पार्टी ने अपने घोशना पत्र में कह दिया है पेड़ी का नाम इकतीस सो रूपया मिलेगा और एक किसान को एक एकड़ में इकीस उंतल तक की छूड़ दी जाएगी वह यो बेनों देदू पत्ता के जो लोग हैं काम करने वाले लोग हैं वस्पन सो रूपय हमको देके और उनको चरण बादुका भी उपलब्द करवाएंगे यह भारतिय जन्ता पार्टी कर रही है गरीब क्यों चार के ने दस लाग रूपय तक की दिवस्ता और बाकी सुमिदा तो भाजपाही दे रही है बाजपाही ने वही है बाजपाही ने किया है और बाजपाही करेगी और इसी ने आपका उमान करने के लिए आया हूं इन दोनों प्रत्यासियों को और भारतिये जन्ता पार्टी के प्रत्यासी पूरे जन्पत में चार कई भी भारतिये जन्ता पार्टी का प्रत्यासी कमल प्राद शुनाचिन्न के साथ मैं है उन्हें भारी कहमतसे विजेश पनानी के भिलापसित से करता हूं। आप सब सहमत है। समी शहमत है। तो मेरे साथ दोनों आत्रा करके बुलेंगे जै जै श्री राम। जै श्री राम। जै जै श्री राम। कि दोनों फिर अयोद्या ध्राम का दर्शन जन्मरी में करवाएंगे प्रणिवान समाल ले अधित्य योगिनाजी